हाऊ आज हम लोग देखेंगे दरोगा यानी कि एसाई का जो कोस्टन पुछा पर्थम पॉझा गया है पर्थम इस सिटिंग में उस को में थो वाले साथ को मुझा गया है तो में त्रिक्स का जो ख़र आप का पूछा गया है तो आहिए सब तो कूस्टन है एक दुकन दार को 144 कूरसी को बेचने पर छो कूर्सियों के बिक्रे मुल के बराबर हानी होती है तो इसकी हानी परतीसत तो हानी जब बहुत लिकालना होगा तो क्या की दिएगा 144 अच्छे वहानी हुआ तो इसमें ऐसे अगर 6 अगर पलस कर दिएगा तो कितना चला है 150 150 क्या चला है हम लोग करें अब यहीं लिकाल दीजिए लहानी परतिसाथ यानिकि लॉस के आपको परतिसाथ लिकालना है क्या लिखिया च्छे बटा में कितना हो जाएगा 150 इंटू आप कर दीजिएगा कितना से 100 से वैसे इसको कर दीजिए तो कितना बार में हो जाएगा 25 इस तरीका से कितना आसान समझ गए होंगे चलिए भी मेरे साथ बने रहेए दूसरा नंबर को अब देखते हैं इस कोस्टन को आप देखे सेकेंड नंबर 15 बार बारी किसे पढ़नें जिसमें पानी के साथ 20 पर 30 अलकोहल है याने कि मिसरण में कितना पर 30 अलकोहल है 20 पर 30 और गाता है फिर 10 लीटर पानी मिलाया जाता है किसमें मिसरण में तो अब तो alcohol की सांदर्बता कितनी है । कितनी है पर्षेंट में उपसे के मोटाबिक हम वो के बनाने तो सबसे पहले अब से पूछा जा कि 50 लिटर में कितना alcohol सबसे कि आप पहले लिकाए कि आल्गोहल की मातरा कितनी होगी लिख दे जिल कर दीजिए तो कितना अल्कोहल कितना हो गया दस यानि कि दस लीटर हम लोग का अल्कोहल है अब उस्ता इसमें कितना पानी मिला दिया जाता है दस लीटर पानी मिला दिया गया तब उस्ता कि अल्कोहल का पर्तिसत क्या है कितना पर्तिसत अल्कोहल होगा तो अब जो अल्कोहल का पर्तिसत होगा कितना हो जाएगा आसानी से बना सकते हैं क्यर्प गलाव नहीं घुरंटो दस नहीं कितना तर पचास और दस और मिला दिये कितना सबूला तो पचास वाटा कितना चला या तीन तो छलिए अब तीसना नमर हम लोग को देखते हैं इस को आप देखें असानी से इसको भी बना सकते इस पीड इकोल टू आप जानते हैं यहनि कि चाल इकोल टू गती कोल टू क्या होता है दूरी बटा समय ठीक है पहले से भी आप जान रहे हैं इसको सेक्ड़ों में बना सकते हैं अब दिखें कितना दूरी कितना दे दिया 250 अखंभा जब पार करता है तक आपना ट्रेन लंब सेक्ट तो किलो मीटर प्रतिगंटा में बदनने के लिए आप जानते हैं कि इसको केंसल आट किजिए तो अगर इसको केंसल आउट कर दे तो कितना चला इस तरीका से आप इसको से किंड़ों सकते हैं तो चलिए अगला को सन्पों को और देखना है बोकर चलिए चौर्त-फ के इसको असानी से इसको आफ बले आपको himself लिक्सा में तो जाос से प्लेलिष्ट से ट्रिक्सका खाशानना वाला कंशे कम आफ जरूड तो चलिए कर एक तलीवीजन का अंकीत मुण इसके क्रेमूण से 20 पर तीशत अधिक है यदि अंकित मुल पर 10% छूट दी गई हो तो परतीसत लाव है तो आपको बताये थे एक ट्रिक्स बोले थे कि इस तरीका से लिख लेना है MRP याद होगा तो CP और 100 प्लस बोले थे कि R लिख लेना है ठीक है प्लस माइनस यहां बताये थे और 100 माइनस क्या करते थे D बस हुआ ही बना देना है तो क्रेम अगर हम लोग ले लेते हैं इस तरह से अगर क्रेम सीपी अगर आप ले लिए 100 तो अंकित मुल कितना हो जाएगा का 120 उपर MRP और कितना तो कितना परतिसात का लाव लिकालना है तो 100 प्लस आर कर लिजी और कितना परतिसात का छूट दिया गया है तो 10 परतिसात 100 में से अगर 10 माइनस कर दिएगा तो कितना चलेगा बस इसी को बना देते इससे जीरो से जीरो को केंसिल इससे इसको जीरो को केंसिल इससे इसको इंटू कर दिएगा ता कितना चलाएगा 108 इस तरफ अगर माइनस कर दिएगा इसको तो कितना चलाएगा आठ यहीं चलाएगा कितना आप परसेंट चलाया आठ परसेंट यादि कितना इजी था आसानी से बना सकते थे फिर देखते हैं चलिए इस कोश्चन को आप देखिए चक्डबीर्दी पर 5,000 रुपया चार वर्स में 20,000 रुपया हो जाता है तो चक्डबीर्दी भी आज के दर के पर तीसत की गन्ना कीजिए यानि क्या लिकाना आपको रेट ओफिंटेस्ट लिकाना इस टाइप के भी परस्ता हम लोग बना चुके हैं ठीके वहां से जाके बोले कि मैं ट्रिक्स के खाजाना में साला टाइप का जितना भी पूछा गय तो 5,000 रुपया मुलधन एक बार लिख देते हैं आपको समझने के लिए 5,000 रुपया मुलधन आपका जड़िया 20,000 क्या है तो 20,000 आपका मिस्डधन है ठीक है मिस्डधन और वर्ष जो टाइम जे दिया है चार वर्ष तो आपको बताये थे कि जब भी इस तरीका से लोग लिखलते हैं तो यह कितना है इस तरीका से आप लिख दीजिए ठीक है यहां भी कितना हो जाएगा चार समय तीन वर्स और दो वर्स वाला देता तो असान होता थोड़ा सा कलकुलेशन आपको कर दिया समझने के लिए अब देखें तो यहां से यहां इसको करते हैं तो हो झाला है तो इसको आपका ने कर दो ऑसान है अब यहीं कितना वर्स लिखा लीए गए टा के पांबर कितना है सकते हैं if I until for सभसमाखने के लिए किषस तो सिल कभिंग के पांबर कितना हो जाता एक बटा और एक बटा-दो के अगर हम लोग लिखते तो इसको समझने के लिए हम कितना लिख सकते हैं थीक है योटब के आप लिख सकते थे कि दो सब्नोन है दोनों का क्या होता है तो इन लिकालने के लिए के लिए खर वर्फ सवाइन को फो पॉइंट के नगा एक ठीक है एक क्या होगा मुलधन मुलधन के सामने कि इन्टू की दिए गा कितना से औंग के बाएंट हो जाएंग आपका तो एक 40 कितना पॉइंट चलेगा फोर चलेगा समझ गए होंगे अगर नहीं समझते हैं तो चक्डबिर्धी व्यास से रिलेटेड आपका प्ले लिश्थी बना हुआ है सारा वहां से भी जास के देख सकते हैं और आपको बता दे कि पहली बार इस बार जो आम लोग का भी हार एसाई का जो इस वीडियो में और अगला देखते हैं क्या कोशन पूस्ता है उस पर भी हम लोग डिस्कर्स करेंगें